add करना है update करने delete करना view करना है तो अगर मैं view करता हूँ तो देखो अभी no student found बता रहा है क्योंकि अभी मैंने कुछ student को add नहीं किया है building a project यानि कि हम एक project बनाएंगे student grade system क्या होगा कैसे काम करेगा सारी चीज मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में इस वीडियो में हम एक प्रोजेक्ट बनाते समझेंगे कि dictionary होता गया काम कैसे करता है तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट मैं आगे हो मेरे कोडेटर पर और मैं यहां पर आपको dictionary के बारे में एक ओवर्यू देता हूँ कि what actually is dictionary dictionary कि अगर मैं सिर्डेफिनेशन की बात करूं तो it is a collection data type collection data type of what जिसके अन्दर जो data store होगा वो होगा key plus value key और liking value की मिला एक pair बनेगी और फिर मैं बोलूँगा कि यह यह जो है मेरा पेर है इसाओ को मैं बोल दूँगा कि यह यह मेरा अइक data है ठीक है data1 वह बोलुगा यानि कि normally अंक treatment single element इन यह 10 मेरा कहा है, एक single element है, जिसको मैं integer बोलूँगा, अगर मैं comma लगा के कर दू 20, तो आप क्या बोलोगे कि यह मेरा क्या बन गया टपल, अगर आपको पता नहीं है, तो this is टपल, अगर मैं इसको square bracket के अंदर रख दू, तो आप बोलोगे कि यह बन गई मेरी list, right, but हमारी जो आपकी रहेगी, note कर लो, यहाँ पर मैं लिक देता हूँ, left side पे जो रहेगी आपकी, वो रहेगी key, और right side पे जो आपकी रहेगी, वो रहेगी आपकी value, basically इसको बनाने के लिए हमें open close bracket, जो है, वो curly brackets का use करना पड़ेगा, जैसे मानलो की key 1 यह मेरा हो गया, उसके आद मैं क्या हो जाएगा, एक string key 1, और इसके अंदर value में रख देता हूँ 100, एक और key बनाता हूँ, key 2, और इसके अंदर रख देता हूँ 200, आप multiple keys dictionary में बना सकते हैं, but make sure उनको separate करना ना भूलें, with the help of comma, और जैसे ही आप key लिखते हैं उसके side में जब आप value डालेंगे, तो आपक इसको display कराता हूँ, print war, program को run करता है, तो देखो यहाँ पर output आचुका है, which is key 100, key 2, 200, अब जैसे definition मैंने कहा था, कि इसमें pairs के form पे data store होता है, तो key 100, ये मेरी क्या हो गई, एक pair हो गई, key value के form की, एक और pair हो गई, key 200, ये भी मेरी एक pair हो गई, तो ऐसे store होता है data dictionary में, अंदर आप पूरे cred operations कर पाओगे, ठीक है, जैसे कि, अगर student का name आपको add करना है, with marks, तो आप add भी कर पाओगे, अगर आपको student का name, update करना है, यानि कि existing student है, उसके marks जो है, गलट डल गए, अब आप उसको update करना चाहते हैं, तो आप भी कर सकते हैं, अगर आपको, उसको delete कर कर सकते हैं, और उसके बाद अगर आप इस program को exit करना चाहते हैं, तो आप exit भी कर सकते हैं, basically ये program बार बार चलेगा, और बार आपसे ये options देके पूछते रहेगा, add करना है, update करना है, delete करना है, view करना है, या exit करना है, जब तक आप अपने आपसे by self exit या फिर 5 या जो भी option ह देंगे, वो नहीं दबा देते हैं, तब तक ये app बंद नहीं हो, अगर आप एक beginner हैं, तो हो सकते हैं, थोड़े से घबरा रहे हो, कि कैसे हम इतने सारे operations performed करेंगे, don't worry, just be with me, start करते हैं, पर उसके पहले, मैं आपको कुछ methods के बारे में बताना चाहूंगा, dictionary की, जो की हम use क करने वाले हैं, सबसे पहला कि how to create a dictionary, note कर लो, अगर new हो, तो note कर लो, अगर old student हो, तो revise कर लो, तो student नाम का हम एक dictionary बना लेते हैं, सबसे पहले हम store कर देते हैं, कि Paris एक student है, जिसके marks are 100, और हम store कर देते हैं, गोपाल एक student है, जिसके marks are 200, अभी ये मेरे dictionary बन गई, इसको print करा और dictionary का नाम पास कर देना है, इसके बात मैं आपको एक method के बारे में बताना चाहूंगा, which is accessing a element, अभी अगर हम list में काम कर रहे होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, इंडेक्सिंग का यूज करते हैं, पर यहाँ पे हम indexing करेंगे, पर यहाँ पे indexing number डालने के बजाए हम key क डालने वाले हैं, जैसे कि हमारी एक list होती थी, 1, 2, 3, 4, जिसके अंदर elements बैटे होते हैं, तो हम क्या लिखते थे, indexing number लिखते थे, पर यहाँ पे index number काम नहीं करने वाला, अगर आपको dictionary में किसी value को display कराना है, तो आपको उसकी key access करनी पड़ीगी, तो वो कैसे करेंगे, इसके लिए आपको simple print statement चला देना है, सबसे पहले हम लिखेंगे dictionary का नाम, उसके बाद हम लगाएंगे square brackets के अंदर key का नाम, मैंने क्या करा, सबसे पहले dictionary का नाम लिखना है, square brackets के अंदर आपको key pass कर देने हैं, जैसे मैं gopal pass कर देता हूँ, अब अगर मैं gopal pass करूँगा, तो output में answer आएगा 200 यानि कि अगर आप key pass करेंगे तो यह उसकी value return करेंगे तो यह हो गया accessing element उसके बाद मैं आपको पता देता हूँ कि update कैसे करते हैं यानि कि existing element है आप उसको update कैसे करोगे बहुत से लोगों को idea लग रहा होगा धीरे-धीरे कि जो project के बारे में मैंने आपको इसके लिए बहुत असान है simple print statement लिखना है सबसे पहले यहां पर हमें dictionary का नाम लिखना है उसके बाद हमें bracket में उस key का नाम लिख देना है जिसकी value हम update करना जाते हैं मैं मान रहा हूं कि चलो ठीक है गोपाल के पहले दोसों थे अभी इसने 300 marks जो है वो score कर लिए एक बार इ इतना यहां पर print करता हूं print student तो देखो output आपके सामने है आपका output यहां पर आ रहा है 300 यह वाली line को भी हम comment कर देते हैं तो देखो update हो गई जो value आ गई 300 तो देखो जब मैंने इस program को run किया तो यहां पर यह updated value निकल के आ चुकी है जो कि मैंने update करी थी अभी इसको भी हम कर इसके बाद simple हमें student जो main dictionary हमें वह पास करना है square bracket लगाके सिर्फ हमें की का नाम पास कर देना है इतना करने के बाद हमारे dictionary से वह जो पेयर है वह डिलीट हो जाएगी और output में सिर्फ बचेगा गोपाल तीन basic operation मैंने बता है fourth operation जो है simple अगर आपको dictionary को view करना है तो आप print statement पा operations जो आप dictionary में कर सकते हैं और भी methods operations है पर वो हम देरे देरे समझेंगे तो चलिए अभी project बनाना हमें यहां पर start करते हैं project.py करके मैं फाइल बना लेता हूँ यहां पे मैं functions का यूज करने वाला हूँ लूप का यूज करने वाला हूँ अगर आप एकदम new है इस वीडियो पर आगा है तो I request to आप पहले मेरी पुरानी वीडियो जाकर देख लीजिए जहां पर मैंने loops क्या होते हैं functions क्या होते हैं बहुत अच्छे समझाए है start करते है step 1 करते हम सबसे पहले क्या करेंगे initializing dictionary सबसे पहले dictionary को analyze कर लेते हैं एक empty dictionary हम यहां पर बनाने वाले हैं student grades के न यहां पर function create कर लेते हैं add a new student के नाम से जब यह function call होगा तो automatically dictionary में name add हो जाएगा इसके लिए very simple हम यहां पर def करते हैं add student नाम का मैं एक function बना लेता हूँ और add करने के लिए student को dictionary पे तो चीज़े की requirement होगी सबसे पहला parameter pass करता हूँ मैं name दूसरा grade ठीक है यानिक अगर आप dictionary मैं किसी student को add करना चाहते हैं तो obviously जो student का name होगा वो होगा हमारा यहां पर key और जो उसके marks होंगे जो grade होंगे वो होगे हमारी उसकी value अब मैंने आपको पताया था कि अगर आपको किसी value को add करना है dictionary पे तो आपको सबसे पहले dictionary का नाम लिखना है उसके बाद उसके अंदर यहां पर key डालनी है अभी key हमारी यहां पर क्या होगी name क्योंकि name ही हमारा enter में आने वाला है दैन उसकी value होगी वो grade यहने कि अगर user ने यहां पर ऐसा key डाला कि my name is सागर और मेरे marks जो है जो grades 100 तो automatically यह जो data है यह जाके store हो जाएगा key value के form में इस student grades नाम की dictionary पे मैंने यहा form हो जाएगा तो message लिखके आएगा added name with a grade ठीक है यानि कि अगर student name डाला कि सागर तो message कुछ ऐसे आएगा कि added सागर with a grade जो था हमारा 100 तो इससे पता भी चल जाएगा कि हमारा function success लिए चल गया है second अब हम एक दूसरा function बनाते हैं जिसके अंदर हम student को update करेंगे यानिकि आप अपने एक function तो बना लिया student add करने का अब हम एक ऐसा function बनाते हैं जिसके अंदर आप student का नाम डालेंगे और अगर आपको उसका grade upgrade करना है यानि कि अगर पहले 100 आप 200 करना है तो वो चीज़ आप कर सकते हो यह function बनाने के लिए simple हम यहाँ पे सबसे पहले def keyword का use करते हैं update student न करूंगा कि जो value यानि कि जो name आपने डाला है जो user ने enter कर है वो हमारे dictionary भी present है या नहीं अगर है तो ही आप उसका name update कर पाओगे नहीं है तो नहीं कर पाओगे तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं find करता हूं कि if name in student grades यानि कि जो name जो आपने डाला है यहाँ पे input में जो भी डालेगा user हमारा सबसे पहले चेक करो कि वह student grade नाम की dictionary पर है या नहीं उसके बाद मैं बोल रहा हूं कि जाओ dictionary है उसके अंदर जो user ने name नाम की key डाली है उसको access करो और जो grade में value है कि उससे update कर दो मान लेते हैं कि student ने डाला सागर तो मैं क्या बोल रहा हूं कि सागर नाम देखे name with marks are updated और यहां पर grade यह हो गया अभी यह तो होगे हमारी if condition जब जो name मैंने डाला या जो user डालेगा वो dictionary पर मिलेगा अगर वो name dictionary पर नहीं मिला तो क्या कराना है print simple else पर आ जाएगा और मैं बोल दूंगा कि जो name आपने डालना था भीया is not found यह होगे हमारा दूसरा function भी ready अब हम एक और function बनाते हैं जिसके अंदर user जो है वो delete कर पाएगा ऐसा होता है कई बार की एक student गलाद हो गया अब हम उसको delete करना है तो वो functionality भी हम dictionary पर देने वाले है उसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा एक function बना लेता हूं और delete student नाम से एक function बना लिया अब student delete करने के लिए हमें सिर्फ उसके नाम की जरूरत है याने की सिर्फ की की जरूरत है की एक बार हमें मिल जाएगी तो हम सीधा उसमें डैल keyword यूज़ कर लेंगे और वो automatically dictionary से delete कर देगा तो again यहां पे भी मैं सबसे पहले check करूंगा कि जो नाम आपने डाला है यो जो user ने डा दो की name has been successfully deleted अगर student मिल गया हमारी dictionary पे तो delete हो जाएगा और यह beautiful सा message यहां पे display हो जाएगा अब मैं यहां पे चलाता हूं else की अगर नहीं मिला तो again यह वाली जो line इसको copy paste कर देते हैं not found तो हमने कौनसा कौनसा function बना लिया add, update, delete और एक view वाला बना लेते हैं कि view all students याने क कि अगर कोई सिर्फ देखना चाह रहा है कि कितने student with grades मेरे dictionary पे present है तो उसके लिए भी हम एक function बना लेते हैं कि जैसे मैं यहां पर बना लेता हूं एक display all students के नामसे function जिसको चलाने के लिए मैं यहां पे कुछ भी parameter pass नहीं करूंगा क्योंकि मैं यहां पे सारे students का data जो है द group मैं यहां पर इनको display करा वहां कि for name grade in student grade और मैं यहां पर यूज़ कर रहा हूं items method का items method क्या करता है basically जो भी key और value के form पे आपके dictionary पे elements present है उनको display कर देगा तो मैंने यहां पे simple एक for loop चलाया कि name और grade as a key value मुझे चाहिए और जाओ student.grade dictionary पे और .item method मैंने यहां पर यूज करी है .item method क्या करता है मैंने जस्ट अभी आपको बताए कि जो भी key और value present है हमारे dictionary पे उनको display कर देगा तो मैं यहां पर क्या करता हूँ format is string की मदद से यहां पे display करा देता हूं कि name फिर यहां पे great चलिए जी यहां तक आपको समझ में आ गया होगा else अगर कोई data नहीं मि program चला के देखो कि display all student और इसको run करके देखता हूं तो क्या आता है no student found या फिर added अभी हमारा program काम नहीं करेगा क्योंकि अभी हमने इसमें if else वगरा लगाए यहां तक अगर आप मेरे साथ हैं और आपने project complete कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है अभी हम क्या करते हैं अब system इतना ठीक है उसके बात मैं यहां पर इन्हें display कराना चाहता हूं कि one if you want to add a student 3,4,5,6 option देते हैं दूसरा if you want to update a student third हम यहां पर देते हैं किसका delete का कि if you want to delete a student with grade और fourth हम देते हैं view का और print हम यहां पर 5th की मान लो आपको exit करना है ठीक है यानि कि अब आपको इस program को बंद देना है तो यहां पर हम आजाते हैं अब हम यहां पर एक और variable बना लेते हैं choice नाम का जिसके अंदर हम user से input मिलेंगे की enter your choice जो भी है one two three four user डालेगा अगर choice equal to equal to होता है one याने की user कोई student को add करना चाहता है तो यहां पर सबसे पहले क्या करना पड़ेगा हमें name ले लेते है की enter student name जो भी name आएगा ठीक है उसके आद हमें क्या जरुवत पड़ेगी grade की भी जरुवत पड़ेगी और इसको हम रखने वाले हैं as a integer और enter student grade अब मैंने आपको बताया था अगर आपको add करना है dictionary पे तो सबसे पहले क्या करना है आपको dictionary का नाम लिखना पड़ेगा और उ यह functions हमने already बना लिए हैं वैसे विस function को call करूंगा इसके अंदर दो parameter पास कर दूंगा and simple यहां पर आके मैं इस function को call कर लेता और इसके अंदर name और grade दो argument हमारे हमने पास कर दिए same हम करते हैं कि alif अगर choice equal to equal to होती है क्या 2 यानि कि student क्या करना चाहता है update करने के लिए हमने update student एक function मनाया है update करने के लिए सबसे पहले मैं क्या करना पड़ेगा again name नाम से हमें input लेना पड़ेगा कि भाई student name डालिए उसके बाद हम उससे पूछेंगे कि grade क्या है ठीक है यानि कि updated grade भी तो लेना पड़ेगा ना तभी तो वह से update कर पाएगा enter student grade और यहां पे मैं simple call कर लेता हूँ यह function को कौन सा function का update student का update student और इसके अंदर हम दो arguments पास कर देते हैं yes elif अगर choice है equal to equal to three और third option हमने कहा दिया है delete करने का delete करने के लिए again हमें सिर्फ student का नाम चाहिए यानि कि हमें grade की जरूरत नहीं है क्योंकि अगर आप delete करते हैं तो dell keyword को सिर्फ key चाहिए होती है तो हमें यहां पे grade की जरूरत नहीं पड़ेगी हम यहां पे सिर्फ enter student name और dell keyword को भी pass करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने already function बनाया है delete student नाम का और मैं इसको यहां पे call कर लेता हूं और सिर्फ name पास कर लेता है जो मेरी key है उसके बाद elif choice equal to equal to four और four option के हमारा view student यहां पे simple है print हमें क्या करना पड़ेगा अब अगर user choose करता है four और four option हमने दिय एक इसका view student का और उसके लिए हमने display all student जो है function बनाया है already एक और मैं इसको यहां पे call कर लेता हूं एक और बना लेते हैं which is elif अगर choice equal to equal to होती है five याने की इसको क्या कर दो break कर दो और break करने के पहले मैं display कराना चाहूंगा कि closing the program ठीक है fifth choice हमने जो दी थी वो exit की दी और break क आला तो हम इसको बोल देंगे invalid input या फिर invalid choice simple हमारा program था अब हम इसको run करते हैं very easy और मैं इस program को run करता हूं तो देखो यहां पर मुझे options मिल चुके है add करना है update करने delete करना view करना अगर मैं view करता हूं तो देखो अभी no student found बता रहा है क्योंकि अभी मैंने student को add नहीं किया है जिनके marks है 300 अभी अगर मैं 4th पर click करूंगा 4 number पर click करूंगा view student तो देखो मुझे यहां पर पूरे student जो available है वो दिख जाएंगे अब अगर मैं कहरा हूं कि मुझे update करना है तो यह बोल रहा है कि student का नाम डालिए मैं बोल रहा हूं राधा और grade डालिए grade मैं बोल रहा हूं 600 कर दो तो देखो यहां पर message भी display हो चुका है राधा with marks are updated 4th पर click करते हैं देखो राधा के marks पहले कितने थे 300 अपडेट हो गए 600 अब मैं यहां पर बोलता हूं कि अर मुझे delete करना है किसको delete करना मैं कह रहा हूं लक्ष्मी student को delete कर दो तो देखो लक्ष्मी has been successfully deleted बता दिया है fourth पर click करेंगे तो यहां पर गोपाल और राधा ही दो student रह गए अभी मैं कहता हूं कि अर मुझे program को exit करना है बट उसके पहले एक बार हमने जो condition लिखी थी कि अगर user choices के बाहर से कुछ value डालता है जैसे अगर मैं 0 डालता हूं तो देखो क्या बता रहा है invalid choice और program यहां प होती है समझ में आ जाएगी तो मिलते है next video पर जहां पर हम object-oriented programming के बार में जान रहे होंगे और वो भी by building projects with real life examples इस project का code में आपको नीचे description में अटेच कर रहा हूं प्लस अगर आप से 45 days में अपने आपको python pro बनाना चाहते हैं from scratch तो आप हमारे आने वाले next batch के लिए apply कर सक कर दो अपने friends के सांथ जो कि python को सीखने में बहुत साथा struggle कर रहे हैं मिलते है next video में thank you so much for watching कर दो आपको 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 आपको